प्रपंच कारी है वो बहुत ज़्यादा सक्ते में है गवराय हुए है और उल जलूल बाते करते हुए नजर आ रहे है इसकड़ी में सबसे पहले नाम लिया जा सकता है राजदिप सदेशाई नाम के उस प्रपंच कारी का जो के सुसान सिंग राजपूत के मामले में एक निर्नाय सुनाता हुआ नजर आ रहा था और जिसने सबसे पहले एक पियार एजनसी के तौर पर मंच मोहिया कराया था सुसान सिंग राजपूत की मामले की सबसे बड़ी आरोपी रिया चक्रवर्ति को और जिस तरीके से हस हस कर सवाल पूछते हुए ये CBI जाज से पहले ही पूरे देश को ये नेड़ सुना देने की जल्दी में था कि सुसान सिंग राजपूत की मौत से रिया चक्रवर्ति का कोई ले नजरा नहीं है और जो आरोप रिया पर लग रहे हैं सिकंजा कसता जा रहा है यही वो बात है जिसको लेकर CBI जाज से इतना ज़्यादा डर गया है राजदीब सदेशाई और ये कहता हुआ नजरा रहा है कि सुसान सिंग राजपूत के मामले की तरह से क्या CBI अब TRP स्केम के मामले में भी जाज करने जा रही है पहले मुंबई पुलिस से जाज इसी तरीके से सुवान सिंग राजपूत के मामले में ली गई थी और अब मुंबई पुलिस जो दूसरे मामले की जाज कर रही है उसको भी उत्तरपदे सरकार की पहल पर अब CBI को सौप दिया गया है क्या ये सेंटर यानि की केंद सरकार का हस्त छेफ है ये वही राजिव सदेसाई है या आज तक चैनल का उप्रपंच कारी है तमाम केसिस में ये लोग CBI जांच की मांग करते हैं अब जब इनके ही कुकर्मों के खिलाप इनके ही पापों के खिलाप इनके ही ब्रश्टचार के खिलाप इनकी ही चोरी और बहिमानी के खिलाप CBI जांच होती हुई दिख रही है तो ये घबराए हुए है दरसल जो CBI जांस के लिए उत्तर प्रदेश में मामला दर्ज हुआ है इस मामले में अभी तक किसी का नाम नहीं लिया गया है ये अग्यात लोगों के खिलाप है लेकिन चोर की दारी में तिनका होता है इसलिए राजदीव सरदेशाई और पूरा का पूरा इंडिया टूडे गुरूप आज तक चैनल ये सबके सब घबराए हुए है कोई भी अब इस पूरे मामले पर बोलने की हिम्मत नहीं दिखा पा रहा है चाए राहुल कमल हो जो जैसे ही परंबीर सिंग की जूटी प्रेस कॉनफरेंस में अर्नब गोश्वामी का ना उसने सुना था रेपब्लेक टीवी का नाम सुना था तो एकदम बल्लीयों उचनले लगा था ना वो सुधीर चौधरी ना रजस सर्मा ना रुबिका लियाकत जैसे लोग ना अविका कुमार जैसे लोग अब ये सब के सब घबराये हुए हैं और इन्हें ये पता नहीं च हमने हैं जैसे तोर पर इंडिया टूडे गुरूप और आज तक तो इसमें सबसे ज़्यादा आगे रहने ही वाला है क्योंकि उनके ऊपर तो टी आर्पी घोटा लिका केस पहले ही साबित हो चुका है बी ए आर्सी यानिके ब्रॉडकार्स आडियंस रिसर्स काउंसिल ने पहले ही इंडिया टूडे गुरूप पर 31 जुलाई को एक नोटिस बेज कर 5 लाग का जुर्मान लगा दिया था जो के एक लंबी चोड़ी रिपोर्ट के बाद आया था और उससे पहले हंसा रिसर्च ने भी जिस तरीके से इंडिया टूडे गुरूप का नाम लिया और त द्टीक की थी जिस रिपोर्ट की बिना पर प्रेस कन्फरेंस की थी उस सभी में सबसे ज़्यादा इसपश त और पर 6 जगह इंडिया टूडे गुरूप का नाम था लेकिन कमाल देखी है कि परिम्बीर सफ़्ण इंडिया टूडे कर नाम अर्नब गोष्वामी और उसके चैनल को निसाना बांगता हुआ दिखाई दिया और ये कहता हुआ दिखाई दिया कि अर्नब का जो चैनल है उसके तमाम अकाउंट्स को खंघाला जाएगा तमाम विग्यापन दाताओं को भी पकड़ा जाएगा जिससे पता चले कि इनोंने कितना बड़ा घोटाला किया है और परम्बीर सिंग ने तो उस घोटाले को 40,000 करोड के क्वांटम का घोटाला बता दिया था यानि कि परम्बीर वहाँ पर लंबी लंबी छोड़ता हुआ दिखाई दे रहा था और उसी परम्बीर को उसी के एक जूनियर को मंच महिया कराया था इंडिया टुडे गुरुप ने आज सक चैनल ने और जिस तरीके से इन लोगों ने लड़ू बांटे थे जिस तरीके से इनोंने खुसिया मनाई थी आज उसका नतीजा इनको भुगतना पड़ रहा है पुरानी कावत है कि जो दूसरों के लिए गड़ा खोथता है गिरना उसी को पड़ता है क्योंकि बक्त का पईया जितनी तेजी से घूंता है आदमी का दिमाग उतनी तेजी से नहीं चल सकता और इसी का नतीजा है कि जो अरण पुरी, कलीपुरी, राजदीप सर्देशाई, राहुल कवल, रोहिज, सर्दाना अंजराउं का सेप और सोईता सिंग चित्या पार्टी जैसे लोग तमाम खुशिया मना रहे थे उन्हें लग रहा था कि अब अनर्फ के चैनल को टार्गेट बनाके इनकी खोई हुई बाप जो टी आरपी है बापस आ जाएगी लेकिन उसका नतीजा अब कुछ और होता हुआ दिख रहा है, इस पूरे मामले में यह सब के सब घरते नजरा रहे हैं, इंडिया टूडे ग एक मौका बनता हुआ नजरा रहा है, पूरे देश में इस बात को लेकर खुशी की लहर है, तमाम लोग सोचल मीडिया पर राजदीप सदेशाइस देश तमाम प्यारे-प्यारे सवाल पूछ रहे हैं, कोई कहता है कि कांप क्यों रहे हो, कोई कहता है कि चोर की दाड़ी मे तिनकों से भरी हुई है, निस्षत दोर पर आज तक और इंडिया टूड़े ग्रूप का जो पूरा घोटाला है, लोग इस पर पहले से सवाल उठाते थे, लेकिन कोई हिम्मत नहीं कर पाता था, कि किस तरीके से आज तक चैनल इतने दिनों से नंबर वन बना हुआ है, टी अंबीर सिंग ने उनके उपर से जो आरोप था, उसको सिरे से खारिज करते हुए, उस व्यक्ति को इसमें लपेटने की कोसिस की, जिसका इस पूरे मामले से कोई लेना देना नहीं था, ये पहली बार था, कि पुलिस के पास जिस भी तरीके की सिकायत को ये F.I.R. आती है, लेकिन यहां तो बिल्कुल ही उलट हुआ, फिल्मी कहानी में भी इतना बड़ा ट्विस्ट नहीं होता हुआ, जितना बड़ा ट्विस्ट इंडिया टुडे ग्रुप ने, आज तक ग्रुप ने परमबीर से करा लिया था, कि परमबीर ने उस जाज में, उस F.I.R. में जो प्रिप कोट पहुचे, फिर हाई कोट पहुचे, और हाई कोट में जिस तरीके से महाराश सरकार ने अपने हाथ खड़े कर दिये, और अपने आप को कह दिया, कि हमारा परमबीर से कोई लेना दिरा नहीं है, परमबीर ने जो कुछ प्रेस कॉन्फेंस में किया था, वो पह बड़े अपने आपको पत्रकारता का मूरुदर्न ने बताते हैं ज्यानी बताते हैं और तमाम तरीके की प्रवचन दिया करते हैं आज वो कहां छुपे हैं वो क्यों नहीं सवाल उठा दे परंबीर सिंग से वो क्यों नहीं सवाल करते हैं मुंबई पुलिस से वो क्यों नही सिद्ध हुए हैं उन्होंने क्यों नहीं इस पूरे मामले को ढंग से खोजबीन की 6 गंटे के भीतर जब पता चल गया था कि इस मामले का दोसी आज तक चैनल है इंडिया टुडे गुरूप है उसके बावजूद वो अरनग गोश्वामी और उसके चैनल रेपब्लिक टीवी को निसाना बनाते रहे बाद में भी जब ये सारा मामला खुल गया हाई कोट के अंदर कपिल सिब्बल ने कह दिया कि F.I.R. में अरनग गोश्वामी और उसके चैनल का नाम नहीं है वो अपरादी नहीं है उसके बावजूद इन लोगों में थोड़ी भी सर्म नहीं बची इन्होंने न माफी मागी और नहीं उसका खंडन किया और नहीं वो C.B.I.E. बारे मामले पर कोई रिपोर्ट बनाते हुए या कोई एपिसोड करते हुए दिख रहे हैं जैसा कि उन्होंने अरनग गोश्वामी का नाम उच्छाले जाने के बाद किया था निश्य तोर पर इसको लेकर सुधीर चौधरी ने एक प्रोग्राम में बात तो की थी लेकिन उसने एक स्रेफ और स्रफ ये कहा कि ये मामला मुंबई के मामले से अलग है उसने ये नहीं कहा कि मुंबई के मामले में जो दोसी था उस व्यक्ति को उस चैनल को बचाने की पर अंबीर सिंग मुंबई पुलिस का कमिशनर कर रहा था और इसके लिए अब उसकी नौकरी पर बात बनाई है उस पर दवाब है कि या तो वो इस्तिवा दे या फिर पूरे मामले की जिम्मेदारी ले निश्य तोर पर इस तरीके की जब बाते होती हैं तब ये पता चल जा है कि कौन बास्तब में इमानदारी से पत्रकारता कर रहा है और कौन बास्तब में पच्छ कारता कर रहा है यहां पर इस परश तोर पर इंडिया टुडे गुरूप और आज तक चैनल तो इसके दोसी हैं ही लेकिन उनके साथ में जो खड़े हुए हैं उनका साथ जो दे रह और हो सकता है कि जब CBI जांच करे तो उनमें से भी कुछ लोगों के नाम कुछ चैनलों के नाम भी सामने आ जाएं इस TRP घोटाले में लेकिन ये तो तय है कि इस TRP घोटाले की जांच में जो जांच होगी उसमें इंडिया टूडे गुरूप और ये पूरा का पूरा आज तक चैनल की जो साख है पूरी तरीके से बरबाद होने जा रही है उसकी सच्चाई लोगों के सामने आने जा रही है ऐसा इसलिए अगर किनों ये बहुत जैदा हला ना मचाया होता आरिनब गोश्वामी को निसाना ना बनवाया होता तो सायद वो बार्ग का जो जुर्माना था पाँच लाग का उसको भरके ये छूट भी जाते है लेकिन इनके हात इसा लगा कि ये इनके हाथ में माहराष सरकार है, इनके हात म इसलिए वो इनके सारों पर चलेगा और ऐसा हुआ भी लेकिन ये जो पूरा खेल था अब इनके गले में एक हड़ी की तरह फस गया है। आज तक चैनल और इंडिया टूडे गुरुप पर बहुत भारी तोर पर पड़ रही है। जय हिन जय भारत!